दमद्दमद्दमन निनाद वद्दमरवयम चकारचंद तांदवं तनो तुरेश्यवह्चिक्रम धगत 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 जवललाट पटपावके किशोरचंद रुशेखरे रतिप्रतिक्षाम ममा क्योंकि शायद कम लोगों को यहां ये मालूम हो कि संस्कृत विश्वकी सबसे विज्ञानिक भाषा है सेंपेट्रोदा यहां बैचे हैं वो साक्षी होंगे इस वात के कि जब दुनिया में टॉकिंग कंप्यूटर बनाने की बात चली तो प्रश्ण उठा कि कौन से भाषा उसके लिए चुनी जाए क्योंकि कंप्यूटर का अपना कोई विवेक नहीं होता जो आप बोलते हैं वही वो लिखता है और जो लिखा जाता दिया जाता है उसी को वो पढ़ता है इसलिए भाषा व्याकरण की दृष्टी से भी वेज्ञानिक होनी चाहिए और धनी की दृष्टी से भी जो बोला जाए वही वो पढ़े आज गर्व से माथा उंचा करके कह सकती हूँ के विश्व की तमाम भाषाओं की समिक्षा करने के बाद जिस भाषा को सर्वता उप्युक्त पाया गया कंप्यूटर के लिए वो संस्कृत है क्योंकि जैसे अंग्रेजी में N-O-9 भी 9 है और K-N-O-W भी 9 है अब अगर आथ कंप्यूटर को बोलें I know this तो तो लिखेगा I N-O, know this कोई अर्थी नहीं निकलेगा उसका कहीं T silent हो जाता है तो कहीं E silent हो जाता है बोलते हैं, लिखते हैं entrepreneur, बोलते हैं entrepreneur वो विवेखीन कंप्यूटर कैसे देखेगा इसको लेकिन संस्कृत में जो बोला जाता है वही लिखा जाता है यहां तक कि छोटी E और छोटे U की मात्रा की धनिया भी अलग है इती, जदि आपने छोटा बोला तो इती लेकिन दही, बड़ी की मात्रा बोला तो दही जो बोलेंगे वो लिखेगा जो लिखेगा वो ही पढ़ेगा लेकिन केबल धनी की बात नहीं मैं संस्कृत की विज्ञानिक्ता के दो उदारण आपको देना चाहूंगी संस्कित में शब्दों का इतना अपार भंडार है मित्रो कि रचनाकार अपने व्यक्तित्व के अनुसार उसको चुन सकता है एक प्रसंग है रामायन का कि जिस समय भगवान फ्री राम लंकेश पर विजय प्राप्त करने के लिए लंका जाते हैं तो भगवान शंकर की आराधना करते हैं वो स्तुति जिसमें करते हैं वो रामचरित मानस में रुद्राष्टकम के नाम से समाविष्ट किया गया है रुद्राष्टकम के शब्द हैं नमामी शमी शान निर्वान रूपम विभूम व्या पकम ब्रह्म वेदस परूपम निजम निर्गुणम निर्विकल्पम निरीहम चिदा काश मा काश वासम भजें लेकिन उसी समय श्री राम पर विजय प्राप्त करने के लिए रावन ने भी आरादना की थी स्तुति की थी और उसने अपना स्तोत्र स्वयम रचा था जो श्रीव तांडव स्तोत्र के नाम से प्रसिद्ध है शब्द हैं दमड़ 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 निनादव दमरवयम चकार चंड तांडवम तनो तुरेश शिवह शिगम धगत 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 जवल ललाट पट पावके किशोर चंदर शेखरे रतिफ प्रतिक्षाम ममा धरा धरेंद्र नंदिनी विलास बंदु बंधूरा सु यहां बेठे किसी एक पाँच वर्ष के बालक के सामने यदि मैं केवल ये दो श्रोक रख दूँ और ये कहूं कि बच्चा ये बताओ इसमें से कौन सा रामण ने रचा होगा और कौन सा राम ने पढ़ा होगा तो बिना कुछ जाने वो कहेगा कि डमड़ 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 ये रामण का श्रोक होगा क्योंकि शब्द उसके व्यक्तितों से मेल खाते हैं और नमामी शमीशान निर्वान रूपम राम ने कहा होगा ये है संस्कृत की विग्यानिकता एक और उधारण देती हूँ आप हैरान हो जाएंगे संस्कृत के एक रचना का रहे हैं दंड़ी उनका एक नाटक है दशकुमार चरितम जिसमें दस राजकुमारों की कथा है अलग-अलग उसमें एक कथा आती है राजकुमार विश्वृत की प्रसंग है कि वो आखेट के लिए शिकार करने के लिए जंगल में जाता है एक तीर आकर उनके होट पर लगता है और उनका निचला होट कर जाता है प्रसंग के घाटने के बाद कथा अनेक पन्नों में चलती है कितने ही समवाद विश्वृत बोलता है लेकिन बंडी ने पूरे समवादों में कहीं भी ओष्ठांग का प्रयोग विश्रुत से नहीं करवाया है। ओष्ठांग क्या है? पूरा अल्फाबेट हिंदी का जो पवर्ग है वो ओष्ठांग है। पफ़ बफ़ मां। दोनों होट मिलाकर बोले जा सकते हैं। अगर दोनों होट में से एक होट नहीं है तो आप पह न नहीं बोल सकते हैं। यह पवर्ग ओष्ठांग है। तो अगर उसका एक होट कट गया तो उसने पवर्ग का उचारण कैसे किया। यह कोई भी प्रश्ण कर सकता था रचनाकार से। इसलिए अनेक समवादों में कहीं भी ओष्ठांग का प्रयोग नहीं है। यह संस्कृत क विज्ञानिकता है। लेकिन लोग आजकल कहते हैं कि संस्कृत तो बोलचाल की भाषा नहीं बन सकते। संस्कृत कभी जनभाषा नहीं रही। शायद इस से बड़ी अध्यानता की बात कोई दूसरी नहीं हो सकती। संस्कृत जनभाषा रही है। छोटे लोग, अनपढ़ बिना विज्ञाने में गए लोग संस्कृत बोलते रहे हैं। राजा भोज के काल में एक प्रसंग आता है कि राजा भोज एक बार अपने प्रजा का खालचाल जानने के लिए जंगल से जा रहे थे। सामने से एक लकड़हरा आ रहा था। उसने लकडियां काटकर अपने स सिर पर रखी हुई थी। पसीनों पसीन था। राजा ने लकड़हरे को देखा। तो तब संस्कृत में ही बाचीत होती थी। संस्कृत ही जनवाशा थी। तो राजा ने लकड़हरे से कहा किमते भारम बाधती। क्या ये भार तुम्हें कष्ट पहुंचा रहा है। लेकि संस्कृत में दो तरह की धातु में हैं। परस्मई पदी चलती है बाधती बाधता बाधनती। और आत्मने पदी चलती है बाधते बाधते बाधनते। बाध शब्द जो है वो आत्मने पदी में है। तो लकड़हरा जवाब क्या देता है। भारम न बाधती राजन ये थ चख ले रहा है कि कि बाधते शब्द का अशुद्ध उच्छार न आपने किया है यह शब्ध बाधते होना ह smiling तो कॉन कहता यह जणनभाशा नहीं यह जह नवासा रही है ने चरुटे जुनभाशा एक संस्कृत जिम्मेदारी आई है क्योंकि आज संस्कृत केवल कर्म कांड की भाषा बन कर रहे गई कल जब विश्व के लोग आएंगे और कहेंगे कि कम्प्यूटर के लिए हमें संस्कृत के विद्वान दो हम टॉकिंग कम्प्यूटर बनाना चाहते हैं तो एक विद्वान खड़ी होगी कि जिसे संस्कृत आती है उससे कम्प्यूटर नहीं आता और जिसे कम्प्यूटर आता है उससे संस्कृत नहीं आती इसलिए केवल साइटेशन संस्कृत में पढ़कर अपने कर्तब विखीती श्री मत कर लीजिए साउथ इंडिया एजुकेशन सोसाइटी का ये फर्ज बनता है ये कर्तब ये बनता है कि वो ऐसे लोग पैदा करे जो संस्कृत और कम्प्यूटर दोनों के परम विद्वान बने और उस समय जब हमारे सामने ये बोध आकर के खड़ा हो ये विशे आकर के खड़ा हो कि टॉकिंग कम्प्यूटर के लिए संस्कृत के विद्वान चाहिए तो साउथ इंडिया एजुकेशन सोसाइटी कहें ये लीजिए हम देते हैं जो संस्कृत के भी ग्याता है और कम्प्यूटर के भी ग्याता है क्योंकि अथा भंडार भरा पड़ा है हमारे ज्यान का हमारे शास्त्र हमारे उपनिशत्र हमारे ग्रंथ और उन ग्रंथों की सोच लोगों तक पहुंची नहीं आज अभी शंकर जी अपने प्रारंभिक वक्तव्य में कह रहे थे उदार चरिता नाम वसुदही वकुटुम्बकम ये संस्कृत जानने वाले की सूच है संस्कृत बोलने वाला पूरी पृत्वी को परिवार मानता है वसुदही वकुटुम्बकम संस्कृत बोलने वाला प्रिथी को परिवार मानता है और अंग्रेजी बोलने वाला विश्व को बाजार मानता और ये सोच का अंतर है क्योंकि परिवार में प्यार होता है मित्रो बाजार में व्यापार होता है केवल व्यापार, शुद्ध व्यापार लेकिन यह कौन बताएगा लोगों को के भारतिय संस्कृति में पूरी प्रिथ्वी को पूरी वसुदा को कुतुम्ब मानने की भावना है सर्वे भवन तु सुखिना हम तो सर्वकी बात करते हैं सर्वे संतु निरामया सर्वे भद्धनानी पश्चन तु मा कष्चि दुखर तुवेद सर्वके कल्यान की कामना किसने की है लोग अपनी अपनी बात करतें लेकिन यह वो भारतिय संस्कृती जो सर्वके कल्यान कामना करती है इसलिए बहुत जादा आवशक है कि ये ज्ञान जो छिपा पड़ा है उस तकों में केवल इस कारण नहीं पहुँच पा रहा कि ऐसी भाशा में है जो भाशा मृत्प्राय होती जा रही है जो भाशा केवल मंत्रो चार्क की भाशा बन गई है कि विवहा पध्धती करानी है ज इसलिए साउथ इंडिया एजुकेशन सोसाइटी पर ये जिम्मेदारी आईए आप इस काम को करें और मैंने अभी जब आप पैठे थे तो मैंने आपसे कहा था कि जो ठाइलाग का पुरसकार आपने मुझे दिया है मैं आपको वापिस करती हूँ आप इसी पुन्य कारे मे आप उसका इस्तेमाल करें और ये काम आप जरूर करेंगे मुझे लगता है तबी मेरा यहां आना सार ठक होगा बहुत बहुत था कि